दोस्तो ओमनमे शिवाये श्वागत है आप लोगों का हमारे यसी यूटुब चयनल सीवा अश्ट्रोजी पर पंदरा जनवरी मकरशंक्रांती की दिन छे राशिया होंगी करोड़पती दोस्तों पंद्रा जनवरी मकर संक्रान्ती पर मा लक्ष्मी के आश्रवास से इस बार मकर संक्रान्ते के दिन बन रहा दिब और दूलब महा शुष्षय योग महालक्षमी योग सरवार चिध्योग अमरित सिध्योग 12 राश में से 6 राशिया होंगी माला माल करोड़ पती जी हैं दोस्तों आपको बतादे कि मालक्षमी के आशिर्वाज से 15 जनवरी मकर शंकरानते के दिन बन रहे धनलक्षमी प्राप्ती योग महालक्षमी योग में 12 राश में से 6 राश वालों के किसमत चमक जाएगी श्वयम धन की देवी महालक्षमी अभी इन 6 राश वालों के जीवन के सभी दुकदर्द और कश्ट दूर करने वाली है खुद धन की देवी महा लक्ष्मी मकर संक्रांती की दिन इन छे राश वालों के घर पधार रही है जिसे इन छे राश वालों के जीवन में आने वाली है महा लक्ष्मी के आशिरवास से अपार खुश्याही खुश्या जिसे इन छे राश वालों का जीवन वड़ाल जाएगा तो दोस्तों वो खुशनशिव और भागशाली राश यां कौन कौन सी है जिनका भाग 15 जनवरी मकर संक्रानते के दिन माला माल होने वाला है भाग चमकने वाला है जो करोड़पती होने वाली है इन छे राश वालों को करोड़पती बनने से अब कोई नहीं रोख सकता दोस्तों आज हम इस वीडियो में इन ही छे खुशनशिव और भागशाली राशों के बारे में बताएंगे इसलिए आप लोगों से रिक्वेश्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर अन तक पूरा देखें बिल्कुल भी वीडियो को मिशना करें क्योंकि ये वीडियो इन छे राश वालों के लिए काफी महतपूर्ण रहने वाली है और दोस्तों वीडियो को शुरू करें सबसे पहले मालक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक कर दें ज़्यादा ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दें और कमेंट में जय मालक्ष्मी अविश्य लिख दें दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि शूरदेव जब मकर राशी में प्रवेश करते हैं तो मकर संक्रान्ती का पर्व मनाय जाता है देश के अलग-अलग राजियों में मकर संक्रान्ती को कई नामों से जाना जाता है जैसे उत्तराइन, पॉंगल, खिचडी, आदी, वैसे तो मकर संक्रांती हर साल 14 जनवरी को आती है, लेकिन इस बार 15 जनवरी के दिन बनी रहेगी, क्योंकि लोगों के मन में कन्फ्यूजन जो बना हुआ है, वो दूर कर देते हैं इस वीडियो के माध्यम से, दोस्तों 14 काल दो बजकर 33 मिनट पर शूर देव का धनूशे मकर राश में प्रवेश करेंगे, इसी वज़े से दोस्तों 15 जनवरी का दिन सर्वस्रेष्ट रहेगा, शूर उदय, यनि कि जब होगा इस नान ध्यान का जो समय रहेगा, वो 15 जनवरी ही मानने होगा, तो सभी धर्मकर मे जो कार हैं, इसलिए 15 जनवरी को करें, उद्यात ही ठीक चलते आप 15 जनवरी के दिन मकर संक्रांती का पर्व मनाए ज़्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तों 15 जनवरी को मकर संक्रांती पर शुबह 7 बज कर 15 मिनट से साम 5 बज कर 46 मिनट तक का जो समय रहेगा, काफी भी शुबकार कर सकते हैं, दोस्तों आपको बता दे कि मकर संक्रांती की दिन तीर थिस्थाल पर इश्णान करना बहुत ही पुन्यकारी समझा गया है, यदि कहीं तीर थिस्थान पर पवित्र नदी में इश्णान करना शंभव ना हो, तो आप क्या करें कि घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल की कुछ बूंदे डाल कर इश्नान कर ले साथी साथ यदि आप इश्नान दान आधिशी निब्रित हो जाए तो सर्व पर्थम तो अपने घर पर पूझे स्थान को साफ सफाई कर ले कि दोर्थम बता दे की अनिवस्तर का दान इस दिन जरूर करें और मकर संक्रांति की दिन खिचडी का सेवन करना सर्विस्त्रेष्ट है 15 जनवरी मकर संक्रांति की दिन दान जरूर करें ताकि सभी मनौकामने मालक्ष्मी गीजिक के कृपा से पूर्ष हो क्योंकि इस दिन शूर्देव अपने पुत्र की राशी, शनी की राशी यानि की मकर राशी में प्रवेश करते हैं, दोस्तों बता दे कि इस बार कईद दिवे और दूलब शुप सहयोग भी बन रहा है, दोस्तों अगर इस दिन आप अपने पित्रों के निमित पिंड़ दान करते हैं, तो आपके उपर माता लक्ष्मी जी के साथ साथ सबस्त देवी देटाओं की कृपा भी बनी रहती है, और आपकी गरीबी ततकाल दूर होती है, माता लक्ष्मी के साथ सूर देव की भी पूजा जरूर करें, दोस्तों ऐसा करने से आपके कुंडले में मंगल दोस शनी दोष, काल सर्फ दोष, जो भी दोष हैं, सभी दोष दूर हो जाते हैं, सभी मनोकामनाव की पूर्ती होती है, और दोष्तों साती साथ आपको बता दे कि इस दिन, मकर संक्रान्ती की दिन, आप कुछ नकुछ उपाई जरूर करें, जो भी स्तरधा हो, उसी हिशाब से उ जरूर मनाएं, दोष्तों, इस दिन, मकर संक्रान्ती की दिन, कई दिब दूरलब शुप्षयोग बन रहे हैं, जिनकी बज़े से माता लक्षम किरपा इन छे राशवालों पर पड़ रही है, जिनकी बज़े से ये छे राशवालों के किसमत सात्मे आस्मन पर रहेगी, ये बन जाएंगे मकर संक्रान्ती की दिन, करोड़पती, धंसे, माला माल, तो आईए जानते हैं, इस लिस्ट में सबसे पहली जो भागशाली, खुश नशीब राशी का नाम आता है, दोस्तों वो है यहाँ पर मेसराशी का, मेसराशी को बता दे कि इस बार मकर संक्रान्ती की जिससे माता लक्षमी किर्पा आपके उपर बन रही है, जिससे अब आपके दिन के वारे न्यारे होने वाले हैं, आपके चांद और ग्रह सभी आपका सपोर्ट करेंगे, बिजनेस ब्यापार में भी आपको लाब होगा, केरियर में सुधार होगा, जो कार अधूरे पड़ में प्रमोशन के साथ साथ पध प्रतिष्ठा मानसमान की प्राप्ति होगी, लंबेश मेशे पिंडिंग कामों को पूरा कर पाएंगे, ब्यापार में आपको बहुती लाब देखने को मिलेगा, क्योंकि ये समय आपके लिए काफी उत्तम रहेगा, नजदी की मित्रों का भ पढ़ेगी, कारशेत में लाब भी मिलेगा, और बिजनिस व्यापार में भी तरक्की मिलेगी, पत्पत्ने के बेश संबंद काफी मधूर रहेंगे, और इस बार मकर शंकरानती पर माता लक्ष्मी जी के आश्त्रवास से बिदेश जाने का मौका मिलेगा, बिदेश से संब परात होगी, जमिन प्रोपर्टी में इजाफा परात होगा, लंबे शमेशे पेंड़नी कामों को पूरा करने का प्रयास भी करेंगे, तो सफलताएं भी प्रात होती नजराएगी, लागातारामदनी में ब्रद्धी होगी, कई ऐशे कार बनेंगे, जो काफी शमेशे अधो बन रहा है, तो विदेश से में भी नौकरी मिल सकती है, अब अगले तीसरी भागशाली राशी आते हैं दोस्तों बतादे वो है, तूला रासी, तूला राशकत को इंकम भी बढ़ेगी, कारचेत में लाब भी मिलेगा, मालक्षमी के कृपा से बतादे कि बिजनस व्यापा में तरक्की मिलेगे, कोई महतपूर डेल फाइनल होगी, शाथी साथ रुकावा फासवा धन तो प्राप्त हो गई होगा, बैंक से लिखा पढ़ी का मामला सॉल्ब होगा, कुछ महतपूर कारपूरे होगे, मालक्षमी कृपा से आपकी इंकम के सोर्स बढ़ते जमिन प्रोपर्टी खरीदारी कर सकते हैं, जमिन प्रोपर्टी से रेलेट कोई गुड़नोज प्राप्त होगी, जोब को लेकर भी परिवर्तन होगा, ट्रांसफर और पद प्रजिश्टामान सम्मन के प्राप्ती होगी, भाई बहनों में प्रेम सम्मन्द बना रहेगा, तो वहीं पीताई के सहयोग से भी धन की प्राप्ती होगी, अनेक शेत्रों से धन का लाब होगा, अब अगली भाग शाली राशी है दोस्तों, चोथी वो है मकर राशी, मकर राशी को इनकम भी बढ़ेगा, कार शेत में लाब भी मिलेगा, और जो कार रुके हुए थे, उन सिख्छा पूर होते ही नौकरी में भी शफलता प्राप्त होगी और प्रमोशन की योग भी बनेंगे, बेतन में ब्रिद्धी भी होगी, कार शेत में लाब होगा, तमाम तरेके कार पूर होते नजराएंगे, अधोरे कारियों को पूरा करेंगे, सफलताएं चरम शीमा पर रहेगी क्योंकि ये समय काफी अच्छ रहेगा, आमदनी के सोर से नए बढ़ेंगे, रूपए पैसे में बढ़ोतरी होगी, ब्यापार को दुगना धनलाब के साथ देखेंगे, शाती साथ आप इसमें किसी के सहयोग से भी लाब होगा, मित्र जनों के सहयोग प्रात होगा बैवाहिक जीवन उत्तम रहेगा, बैवाहिक जीवन में जो उतार चड़ाओ बना था वो दोर होगा, माता लक्षमी कृपाश से मकर संक्रानते की दिन अब आपकी लोटरी लगेगी, इंकम के सोर से बढ़ने से काफी भागशाली रहेंगे, दोस्तों अब पांचमी जो भ धन का प्राप्त होगा, समाज से भी रहेंगे, समाज मान समान राजिनतिक मसल एहाल होगे, शाती साथ बता दे की घर में जो आवयाहिक जातक है, विवाह की योग रिष्टे आएंगे, जिससे घर में खूशी आ रहेंगे, किशी धार्मी कारकरम का आयज़न हो शकता है, ध इनकी घर परिबार में भी अनसुलज है, मुद्दे सुलज हैंगे, कई महतपूर जमीन प्रकूर्टी को लेकर जो पैत्रिक संपत्य को लेकर विवाज चल रहा था, वो अब निप्टा रहा होगा, और कोट के चरीक मामलों में विजय प्राप्त होगी, चारो जिसाव से आ रुपए पैसे की आंधनी में तेजी देखने को मिलेगा, आपके कार की परसंसा की जाएगी, जो सीनियर अधिकारी हैं, उनसे विशेश लाब होगा, ब्यापार में गती मिलेगे, शेयर मार्केट में लाब होगा, साथी शेयर मार्केट में पहले से इन्वेस्ट कराका दर दुगना धन लाब होगा, लोटर शट्टा से लाब होगा, शाथी साथ बता दे कि कहीं से भी आपको गुप्त रूप से धन मिलेगा, लेकिन कोई महत्पूर आपनी बातें, शेयर किसी से ना करें, वरना नुक्सान होगा, गाड़ी बाहन के खरीदारी करेंगे, शुक शाशी का हाल जाना है, तो कमेंट में जरूर लिख दीजेगा, शाथी साथ कमेंट में जय मलक्षमी लिखिया और वीडियो को आप लाइक भी जरूर कर दीजेगा, जय मलक्षमी, जय सूर्देव